37 गण की नई सरकार के मंचियों सरकारी बंगला अवंटन कर दिया गया है विधान सभा के नए अध्यक्ष डॉक्टर रमन सिंग के साथ ही सरकार के सभी 11 मंचियों पूर्व सीम भुपेश पगिल और पूर्व विधान सभा ध्यक्ष और मौजूदा नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर चरंदास महंत को भी नया बंगला अवंटित कर दिया गया है अब को इदिक के डॉक्टर चरंदास महंत और भुपेश पगिल को उनका मन चाहा बंगला नहीं मिला है पर महंत को अमजीत भगदवाला बंगला दिया गया है जबकि वे मौजूदा में ही रहना चाह रही थे लेकिन सरकार ने उस बंगले को नई विदानसवा देक्ष डॉक्टर रमन सिंग को आवंटित कर दिया है इसी तरहें पूर्वी सियम बंगेल जै सिंग अगरवाल वाले बंगले में रहना चाह रही थी वे बंगला पहले मुखे सचिव कहुआ करता था लेकिन कौंगेस सरकार में उसी मंत्री अगरवाल को आवंटित कर दिया गया अब इस बंगले में वित्यमंत्री ओपी चौधरी रहेंगे तो डाक्टर रमन सिंग जो पुरू मुख्य मंत्री रहे हैं वर्तमान में विधान सबाद द्यक्ष है उन्हें वर्तमान स्पीकर चरंदास महंत जहां रहते थे उस बंगले को अबंटित किया गया है इसके अलावा जो प्रमुख रूप से टीस्वी देव जहां रहते थे की बात करें, संकर नगर सित, बिचामान अकरवाज जहां रहते थे पहले से ही निवास्रत है उसी बंगलों को उन्हें आबंटित किया गया है इसके अलावा जेल डोड स्थित जो बंगला है जहां मंत्री गुरू रुद्र कुमार रहते थे उसे मंत्री दयाल दास बगेल क आ हम फारेश की शोलाने शाषिता स्यवटांगलु आ देmaya तेहां है यहां पूरोमंत्री उनिल्मा केमन चईया चाहिं थी हाले कि इस बंगले की साइज थोड़ी बड़ी है तो उसको लेकर पूर्वा मुख्यमंत्री भुपेश बगेल उस बंगले को चा रहे थे उनका पसंद गई था लेकिन उन्हें अलाट नहीं किया गया है इसी तरह हैं जहां पर अमरजीत भगएट रहते थे उन्हें डाक्रण चरंदास महांत नेतापती पक्ष को अलाट किया गया है इसके साथी साथ तमाम जो मंतृ हैं उन्हें सभी यह को यह बंगले अलाट कर दिए गया पूरो पूर भूर मंत्री है भूपेस बगेल वे चारत है उनको मनपसंद मंगला नहीं मिला है इसके लावा चरंदास महान जो पूरी स्पीकर है वो भी चारत है जहां अभी वे निवासरत है अभी नियता प्रतिपक्ष हो चुक है तो उसी बंगलों को वो चारत है लेकिन उन्हें भी उनकी मन पसंद बंगले अलाट नहीं किये गए बाकि तमाम जो मंतरी हैं उन्हें उन जारी कर दिया गया है हाले कि सब्सकर न के काम परसन गनेश 2020 स्वரाजそれは इक्समती के लिए ये राइपुर से दिलिप्सा हूं